यह इस तरीके से मोबाईल को फ्लेश करता हूं क्योंकि मैं हर एक मोबाईल को फ्लेश करता हूं लेकिन इडियल मोड फ्लेश करने के लिए आपको मुबाइल का बेक पैनल अटाना पड़ता है और बेक पैनल अटाने के लिए आपको कुछ संसाधन की भी जरूरत पड़ती है तो इसलिए आप बूट लोडर अनलोग कर लीजिए बूट लोडर आप इस्टेंडली अनलोग किस तरी की इस कर सकते हैं बताऊंगा इसके अंदर कि आप आत तो आत मतलब इस्टेंटली बूट लोडर को अनलोग कर सकते हैं आपको 360 घंटे का वेट नहीं करना पड़े इसके बारे में बात करने वाले आपका बूट लोडर जिस्ट यह आप जैसे कलिक करोगे आपका बूट लोडर रहे अनलोग हो जाएगा और उसके बाद आप फस्ट बूट मोड़े में मुबाइल को फ्लेस कर सकते हैं तो आज हम बूट लोड के बारे में बात करेंगे कलम वीडियो अपलोड करेंगे जिसके अंदर में आपको बतांगा किस तरिके से आप मोबाइल को मोबाइल का सौफ्ट वेर कर सकते हैं तो फ्रेंट इसके लिए आपको तीन चीजों की जुरूट पड़ेगी एक अंदर की अनलोग टूल एक फलेस टूल जो फलेसिक की लिए काम है इसके बारे हम कल बात करेंगे और एक है मॉबाइल का ड्रावर यूस भी ड्रावर तो ड्रावर का आपको लिए वीडियो की ड दिखा देता हूं कि मेरा बूर्ट लोड रहे जो फिलाल के लिए अनलोक है और किस तरीके से अनलोक किया वह सारा इस्टेप बताऊंगा और इस्टेटली आप अनलोक कर पाऊगे तो यहाँ पर देख लिजी एडिस्टनल से टकी यहाँ पर मैं डवलोप प्रोप्शन में देता हूं तो इस तरीके से इसे आपको ओन कर देना निचे एक ओप्शन हो रहाएगा वह भी आगी वीडियो में मैं आपको दिखा रहा हूं तो फ्रेंट देख लिजी यहाँ पर ओप्शन आज जाएगा थोड़ा सा स्क्रोलिंग में मेरे प्रोब्लम है यहाँ पर देख जी यहाँ पर मैं आज को मैं लोग इस्टेटस और यह देख लिजिए इस डिवाइज इस अनलोकेड मतलब इसका बूट लोडर अनलोक है इसके अंदर मैं जो फ्लेस कर सकता हूं फास्ट बूट मोड के अंदर तो यहाँ पर आपको पहले अपने डिवाइस के अंदर मैं को एड़ कर लेना है और यहाँ पर आप फ्रेंड है साइन अप कर लिजिए साइन अप करके अपने पासवर्ड और मोबैल नंबर को सेव कर लीजिए एक बात और बता देता हूं यह मोडे टूल है इसलिए इसमें इस्टेट अंलोक होता है तो आप इसके अंदर कोई भी अ करने के लिए यूज करें उसके बाद इसे मैं एकाउंट को आप यूज ने करें जब भी आपको अनलोक करना हो तब आप इसका यूज कर सकते हैं तो यहाँ पर मैंने साइन अप कर लिए और साइन अप करने के बाद फिर से डूलोप रॉप्शन में दिखा देता हूं कि य यहाँ पर दोनों जिए वहीं है मैं एकाउंट एड करने जो आपके फोन के अंदर एड़ेड़ हो जाएगा डौलोप रॉप्शन में आके आपको सिधा एड़ का उप्शन मिलेगा अब आपको फास्ट बूट में लाने के लिए मोबाल का वॉल्यूम डाउन बटन दबान लेटोब का लिएना पर देखी मैं लेटोब को अन्लॉक कर देंगा और लोक करने के बाद तीनों टूल आपको दिखा देता हूँ क्यों इसका जबने के लिए स्क्वेडियन आपको जिफिप फाईल मिलीगी जिफिफभा आपको लेफटोपि के अंद्र एक्टरेक कर डैन एक ट्रेक करने के लिए आपको एक विंडर की जरूरत पड़ीगी वह आप गुगल से डाउनलोड कर सकते हैं और आपको नहीं मिले तो मुझे बता देना मैं आपको जो उसका लिंक भी प्रोड कर आदूँगा तो यह देख लिए यहां पर दो नमर मैंने इसे अल्रेडी एक्ष्ट्रेक कर रखा है इसको आपको सिंप्ली ओपन करने के बाद इस तरीके से फाइल आईगी इस फाइल को भी आपको एक बार ओपन कर लेना है ओपन करने के निच्चे आपको मिलेगा यह देख लिए माई फलेस अनलोक नाम से फालडर मिल चुका है इसको आपको ओक्ष्ट्रेकर लेना है इसके अंदर आपको आई एग्री कर देना है और एक जृटो के रिकवर्मेंट आये था आपको को अपने फोटो का पलोड कर दीजिए यहां पर आप वो मोबाईल नमर लगा लिजे जो आपने उसे में अकंट क के अंदर भी एड हो जाएगा। निच्छे आपको पासषड यादत आप पासषड की मतल से भी यहाँ पर लोगिन कर सकते तो यहाँ पर मैंने मॉबाईल लगा लिए मोबैल नमर लगा लिए इस तरी के एक option आएगा अब आपके मोबैल की यूस भी आपको connect करनी है आपको इसके अंदर जो USB केबल लगा देनी है USB केबल लगाने के बाद जश्ट आपको start करना है यह देख लिए मैं लगा देता हूं USB केबल लगाने के बाद आपके सामने verification आएगा और verification अंदर आपको दिखा दिया जाएगा का आपका device connect हो चुक है तो आँ देख लिए phone connected है unlock will erase data तो आप जब भी unlock करेंगे bootloader आपके जो भी डाटा है सारे क्रेपट हो जाएंगे ता आप अपने डाटा पहले से backup कर लीजी यह मैं आपको बता देता हूं कि आपके कोई भी personal photo जोगे रहे उसका backup ले लीजिए यहां पर देख लिए unlock option आचको है तो इस पर आपको simply click करना है फिसी थोड़ा थोड़ी से मेरे video recording problem और इसके आप से माफी चाहता हूं वे देख लिए unlock option आचके unlock will erase data आ रहे तो अपका data है जो erase होगा यानि कि delete हो जाएगा और unlock कर दीजी आप देख लिजी यहां पर प्रोप्स ना चुक है और मैंने यहां से